Hello friends, welcome to open eduserv. Friends, previous video में हमने देखा था clock के कुछ टर्म जो question में यूज होता है। आज देखते हैं कि एंगल बिटवीन टू हैंड्स, जो clock का बहुत इंपॉर्टेंट question बनता है Exam में। फ्रेंड्स, प्रीवियस video में हमने देखा था क्या कि मिनट हैंड और आवर हैंड के स्पेस, उनके पोजीशन, ये सब हमने देखा था। अब देखते हैं क्या कि मिनट हैंड और आवर हैंड ट्वेल्व आवर में ग्यारह टाइम्स वो मिलते हैं। ठीक है, क्या minute hand and hour hand meet each other for ग्यारह times in a duration of twelve hour, यानी ट्वेल्व आवर में वो ग्यारह टाइम्स ही मिलते हैं। अब ये बारह आवर्स है तो नहीं, बारह आवर्स में बारह टाइम्स नहीं मिलेंगे। क्यों नहीं मिलेंगे? क्योंकि हमने देखा था कि वो पैंसठ पूर्णांक पाँच अपॉन ग्यारह समय के बाद वो एक दूसरे से मिलते हैं। तो यहाँ जैसे कि देख देखेंगे फ्रेंड्स कि अगर हमारा सुई स्टार्ट हुआ ट्वेल्व बारह बजे से, तो ये पैंसठ पूर्णांक पाँच अपॉन इलेवन मिनट बाद वो मिनट हैंड और आवर हैंड मिलेंगे। तो यहाँ देखिए, यहाँ से अगर हमने स्टार्ट किया ट्वेल्व से, तो ये एक बज के पाँच मिनट के करीब वो एक दूसरे को फिर से मिलेंगे, फिर दो बज के पाँच मिनट, फिर तीन बज के पाँच मिनट, फिर चार बज के पाँच मिनट। तो अगर काउंट करें तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस और ग्यारह, ग्यारह टाइम्स मिलेंगे। ये हम इंक्लूड नहीं कर सकते, क्यों? क्योंकि हम यहाँ से स्टार्ट किए थे, ट्वेल्व ओ clock से हमने स्टार्ट किया था, इसलिए हम इसको काउंट नहीं करेंगे। तो ये बहुत इम्पोर्टेंट बात है क्या कि वो ट्वेल्व आवर में मिनट हैंड और आवर हैंड ग्यारह टाइम्स ही मिलते हैं, ना कि बारह टाइम्स। ये question में आगे जो मैं question डील करूँगा उसमें मैं इसका जिक्र करूँगा। यहाँ देखिए, एंगल बिटवीन टू हैंड्स मतलब क्या कि अगर question में पूछा जाता है कि बताइए चार बज के बीस मिनट, जब घड़ी में चार बज के बीस मिनट होंगे तब मिनट हैंड और आवर हैंड के बीच कितना एंगल बनेगा। ठीक है, जैसे कि आप यहाँ से देख सकते हैं क्या कि अगर चार बज के बीस मिनट होंगे तो ये दस बीस, तो ये आवर हैंड छोटा होगा, तो कितना एंगल ये बनाएगा, ये कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं आप। अगर देखें तो आप बता सकते हैं कि लगभग कितना बन सकता है, ऑप्शन में दिया रहेगा उससे आप निकाल सकते हैं। पर अगर इसी जगह पर ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी सेवन लिख दिया, ठीक है, तो आप अगर ऑप्शन में दे दिया thirty three degree, twenty five degree, तो आप आपसे आप अप्रोच ही सिर्फ इससे बता पाएंगे, पर जो मैं बताऊंगा उससे आप एक्चुअल में कितना एंगल बनेगा वो बता देंगे। ओके, चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। देखिए फ्रेंड्स, इसके लिए एक फॉर्मूला होता है इसका, क्या कि थीटा यानी एंगल बिटवीन मिनट हैंड और आवर हैंड, इसका क्या होगा, eleven by two M minus thirty H, ये होता है। पर अक्सर हमारा निगेटिव में भी आंसर आता है कि थीटा का वैल्यू आ गया minus fifty four, fifty five minus का, तो थीटा का तो वैल्यू हम हमेशा पॉजिटिव काउंट करते हैं, तो हम इसमें मॉड लगा देंगे। तो ये हमारा हो गया क्या, मोस्ट इम्पॉर्टेंट फार्मूला, clock का मोस्ट इम्पॉर्टेंट फार्मूला हो गया। इसे आप नोट डाउन कर सकते हैं। अब मैं इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन देता लेता हूँ, जैसे कि चलिए पहला ही क्वेश्चन देखते हैं कि बोल दिया चार बज के बीस मिनट पर हमारा कितना एंगल बनाएगा। तो थीटा इज इक्वल टू, देखिए हाँ सॉरी मैंने यहाँ बताना भूल गया, M means minute, M means minute, H means hour, ठीक है। देखिए यहाँ क्वेश्चन में जो दिया चार बज के बीस मिनट, चार मतलब आवर हैंड आवर और बीस मीन्स मिनट, बीस मिनट। तो हमारा क्या हो गया क्वेश्चन के अनुसार, तो फॉर्मूला में अगर बैठाएंगे तो मॉड लगाना नहीं भूलिएगा, क्योंकि अगर ऑप्शन में कभी भी दे दिया कि मिनट दे दिया कि थीटा माइनस का है तभी आप लगाइएगा, ऐसे तो कब को अब आप अब तक कोई Exam में नहीं ऐसा थीटा निगेटिव नहीं किया है, ना ही ऑप्शन में दिया है। तब हम कैलकुलेट करते हैं ग्यारह by two into minute hand बीस मिनट, बीस मिनट है, minus thirty into H, H कितना है फोर, तो कैलकुलेट करेंगे तो ये कितना हो जाएगा इंटू सॉरी एक सौ दस डायरेक्ट लिखते हैं, one one zero minus one twenty. देखिए theta is equal to minus ten आएगा, पर मॉड के कारण ये टेन डिग्री। ये हमारा हो गया क्या कि चार बज के बीस मिनट, सॉरी ये बीस मिनट नहीं, ये, ये दस मिनट था, वही चार बज के ये बीस मिनट यहाँ आएगा, बीस मिनट, तो ये टेन डिग्री का एंगल बनाएगा। ओके, आप ऐसे ही कोई भी क्वेश्चन जो इससे रिलेटेड पूछा जाएगा आप इजी बता सकते हैं। जैसे कि मैं दूसरा क्वेश्चन लेता हूँ, अगर बोल दिया गया, चलिए एक अच्छा क्वेश्चन Exam का एक अच्छा क्वेश्चन लेते हैं।
तो ये क्वेश्चन हमारा फ्रेंड्स जो अभी हमने देखा उसका एक क्वेश्चन है एग्जाम का ये, find the time between four and five o'clock such that angle is thirty degree. ठीक है, एंगल थर्टी डिग्री। तो हमें बताना है क्या कि फाइंड द टाइम, मतलब कि समय बताना है कितना हमारा समय होगा जब चार और पाँच, चार और पाँच के बीच में हमारा समय हुआ हो, जब इस प्रकार की एंगल हमारा तीस डिग्री हो। ठीक है, तो हमारा तीस डिग्री एंगल होना चाहिए। अच्छा, इसको तीस नहीं नब्बे कर देते हैं क्योंकि नब्बे से, से कैलकुलेट करना आसान हो जाएगा। ठीक है, कि नाइन्टी डिग्री हो जाए। ठीक है, तो हमारा समय बताना है कि हमारा आवर हैंड होना चाहिए ना चार और पाँच के बीच में। ठीक है, और बताइए, और मिनट हैंड और आवर हैंड के बीच का एंगल हमारा कितना दे दीजिएगा, नाइन्टी डिग्री। तब बताइए समय हमारा कितना हो रहा होगा। ठीक है, तब देखिए हमारा एंगल पीछे जो फॉर्मूला हमने, हमने देखा था अभी कुछ समय पहले, तो theta is equal to mod eleven by two M minus thirty H, यही था। अब देखिए एंगल हमारा दे दिया गया मिनट हैंड आवर हैंड के बीच ninety degree, ninety degree one eleven by two into minute hand हमारा दिया है नहीं दिया है, सिर्फ दिया है चार और पाँच के बीच में हमारा समय हो रहा है। क्या हमारा समय चार और पाँच के बीच हो, बीच हो रहा है। तो हम तो ये सीधा कंक्लूड कर सकते हैं क्या कि आवर हैंड तो चार और पाँच के बीच में ही कहीं होगा, क्योंकि हमारा चार और पाँच के बीच में समय हो रहा है, तो ये चार और पाँच के बीच में ही हमारा आवर का हैंड है। तो यहाँ देखिए चार और पाँच के बीच में है, तो ये देखिए अगर इन दोनों के बीच हमारा होता है समय तो हम क्या बोलते हैं, चार बज के कुछ मिनट हो रहे होंगे, ना कि हम बोलते हैं पाँच बज के कुछ। ये दोनों के बीच का है मतलब कि चार बज के बीस मिनट, चार बज के पच्चीस मिनट ऐसे बोलते हैं। तो हमारा आवर हैंड तो फिक्स हो गया, क्या हो गया फिक्स, कि आवर हैंड हमारा चार है, क्या है चार, मतलब कि चार बज के कुछ मिनट हो रहा होगा क्योंकि इन दोनों के बीच है, तो चार फिक्स हो गया। मिनट हैंड हमारा फिक्स नहीं हुआ कि मिनट हैंड कितना होगा, तो मिनट हैंड हम नहीं जानते हैं। तो अब मिनट हैंड अगर निकाल लें तो एक्चुअल समय हम बता सकते हैं, तो निकालते हैं। तो ग्यारह by two M M minus thirty into H, H कितना है चार, चार अपॉन तो नाइन्टी। अच्छा एक बात और, मॉड जब हम हटाते हैं तो क्या लगाते हैं, साइन लगाते हैं प्लस माइनस, तो हम प्लस माइनस लगा दिए। अब माइनस प्लस माइनस इधर भी लगा सकते हैं, इधर भी लगा सकते हैं। हमने कैलकुलेशन इजी करने के लिए हमने इधर इधर लगा दिया, तो ग्यारह by two M minus one twenty ठीक है। अब देखिए अगर प्लस नाइन्टी लेकर ये कैलकुलेशन को सॉल्व करते हैं तो दो कैलकुलेशन हो गए इसमें, प्लस नाइन्टी एक लेकर करते हैं सॉल्व, ग्यारह by two M minus one twenty, तो यहाँ एम का वैल्यू निकालिएगा तो इसमें आ जाएगा पाँच बज के पाँच पूर्णांक पाँच अपॉन ग्यारह आ जाएगा, ठीक है। और एक में क्या आ जाएगा, अगर नहीं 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 पाँच पूर्णांक पाँच, हाँ, और एक आ जाएगा ग्यारह by two M minus one eighty, तो आ जाएगा एम का वैल्यू थर्टी एट पूर्णांक दो अपॉन ग्यारह आ जाएगा मिनट हैंड। तो हम कंक्लूड कर, इससे क्या कंक्लूड कर सकते हैं कि हमारा समय कितना हो रहा होगा, चार बज के पाँच पूर्णांक पाँच अपॉन ग्यारह या चार बज के अड़तीस मिनट दो अपॉन इलेवन मिनट ये हमारा ओ clock हो रहा होगा, ठीक है, इतना बज रहा होगा। अब हम बताते हैं, अगर हमारा ऑप्शन दिया रहेगा कि चार बज के पाँच, चार बज के पाँच मिनट, चार बज के अड़तीस मिनट, है, तो इसमें कैसे मार सकते हैं, दो अपॉन ग्यारह को कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं। देखिए दो अपॉन ग्यारह को ना सीधा आप अप्रोक्स लेके चल सकते हैं क्या कि चार बज के पाँच मिनट, अब सेकंड में दिया तो रहेगा नहीं, अगर दिया रहेगा तो कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं। देखिए पाँच अपॉन ग्यारह है, चलिए इसको आगे देखते हैं कैसे करते हैं, बोर्ड हमारा करते हैं वाइप को, ठीक है। अगर फ्रेंड्स हमारा कैलकुलेशन करने के बाद अगर मान लीजिए हमारा ये आ गया आंसर कि चार बज के चार बज के मतलब कि फोर पॉइंट एट आ गया मान लीजिए, ठीक है, फोर पॉइंट एट आ गया, तो हम इसको कैसे चेंज करेंगे। हमारा तो ऐसा नहीं होता है ना कि चार बज के आठ या जीरो भी लगा सकते हैं इसके आगे, ठीक है, तो ये तो नहीं बोल सकते चार बज के अस्सी मिनट, ठीक है। तो इसको क्या कर सकते हैं, ये एट जीरो को सिक्सटी से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है, जीरो सीधा मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना हो जाएगा चार सौ अस्सी, ठीक है, यानी चार बज के अड़तालीस मिनट, ठीक है। ऐसे करते हैं। साठ से क्यों मल्टीप्लाई किए, क्योंकि ये मल्टीप्लाई करने के बाद ये हमारा ये जो आवर था, ये आवर में हमारा जो टाइम था वो मिनट में चेंज हो गया कि चार बज चार घंटा अड़तालीस मिनट, ये था चार घंटा फोर पॉइंट एट आवर, तो इसको चार घंटा अड़तालीस मिनट में ये चेंज कर दिया है, समझ गए। अगर ऐसा रहेगा क्वेश्चन तो एट को हम सिक्सटी से मल्टीप्लाई कर देंगे और तो हमारा क्या हो जाएगा, आवर मिनट में चेंज हो जाएगा, तो चार बजकर अड़तालीस मिनट, ओके।